Hello everyone, my name is Dr. Shipra. स्वागत है आपका मेरे YouTube channel learn with Dr. Shipra पर। आज का हमारा टॉपिक है कार्सिनोमा ऑफ इसोफेगस। तो अगर आपने सर्जिकल एनाटॉमी ऑफ इसोफेगस अभी तक नहीं देखा है या इसोफेगस के और लेक्चर्स अभी तक नहीं देखे हैं तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखी दे दूंगी। अगर आपको चेक करना है तो आप वहां से जाके चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे किसकी, कार्सिनोमा ऑफ इसोफेगस के बारे में। तो first of all carcinoma of oesophagus किस में ज़्यादा मिलता है हम उसकी बात करेंगे। तो मोस्ट कॉमन किस में है, सिक्स्थ डिकेड, मतलब अगर सिक्सटीज वाली जो एज है, सिक्सटी टू सेवेंटी या अबो सिक्सटी वाली जो एज है, उसमें ये क्या होगा, कार्सिनोमा इसोफेगस ज़्यादा देखने को मिलेगा। मोस्ट कॉमन किस में होता है, मेल्स में होता है, due to bad habits, smoking हो गया, Alcohol हो गया, Tobacco हो गया, इन सब के कारण क्या होगा, मोस्ट कॉमनली किस में मिलेगा, मेल्स में मिलेगा। इसमें एक मोस्ट कॉमन Symptoms क्या होगा, वो होगा डिस्फेजिया। देखिए डिस्फेजिया की कंडीशन क्यों बनेगी, आप यहाँ देखिए, ये एक नॉर्मल इसोफेगस अगर होता तो ये इस तरीके से होता। यहाँ पे क्या होने लग गया, इसोफेगस में कार्सिनोमा होने लग गया। तो कार्सिनोमा होने की वजह से इसने टू थर्ड से भी ज्यादा इसकी ल्यूमन को अक्यूट कर दिया है, ठीक है, ऑक्यूपाई कर लिया। उसकी वजह से क्या होगा, अब कोई भी फूड अगर स्वेलो करेंगे तो उसमें क्या होगा, परेशानी होगी। तो उसके कारण जो मोस्ट कॉमन Symptoms होता है उसका क्या होता है, डिस्फेजिया। Common Site की हम बात करें कि हमें कार्सिनोमा हो रहा है, ठीक है, लेकिन कहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलता है, तो हम अगर इसोफेगस को थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करें, upper one third, middle one third और लोअर थर्ड वन थर्ड में, तो जो मिडिल वन थर्ड होता है वो बहुत ज़्यादा पेशेंट में देखने को मिलेगा। किसमें, अप्रोक्स फिफ्टी परसेंट पेशेंट में हमें क्या मिलेगा, middle one third oesophageal carcinoma. ठीक है, उसके बाद लोअर वन थर्ड में ज़्यादा देखने को मिलता है, क्यों, क्योंकि वहाँ पे एसिड रिफ्लेक्सेस वगैरह के कारण भी कार्सिनोमा डेवलप हो सकता है, ठीक है, इसलिए। और 17% केसेस में क्या मिलेगा हमें, अपर वन थर्ड में कार्सिनोमा देखने को मिलेगा। अब अगर हम जो सर्जिकल एनाटॉमी ऑफ इसोफेगस है वहाँ हम बात कर चुके हैं कि जो इसोफेगस होता है उसमें क्या होती है, Squamous epithelium. बस किसको छोड़ना है, जो एब्डोमिनल जो इसोफेगस है उसको छोड़ के पूरी जो इसोफेगस है Cervical and Thoracic में हमें क्या मिलेगी, Squamous epithelium. अब जहाँ पे Squamous epithelium मिल रही है वहाँ कौन सा कार्सिनोमा मिलेगा, वहाँ मिलेगा Squamous cell Carcinoma. ठीक है, तो इंडिया में है 90% कॉमन है कौन सा, Squamous cell Carcinoma. बात करें हम Columnar Epithelium, तो जो एब्डोमिनल जो इसोफेगस है वहाँ कौन पाया जाता है, वहाँ होता है Columnar Epithelium. तो Columnar Epithelium में कौन सा कार्सिनोमा मिलेगा, वो होगा Adenocarcinoma. और ये ज़्यादा कहाँ मिलेगा, वेस्टर्न कंट्रीज में हमें ज़्यादा देखने को मिलेगा। बैरेट इसोफेगस जिसकी हम पहले भी बात कर चुके हैं, जिसमें सेल्स में मेटाप्लेसिया होने लग जाता है, वो किसमें मिलेगा, Adenocarcinoma की कंडीशन में देखने को मिलेगा।
Precancerous Condition की हम बात करें तो फर्स्ट होता है एक्लेजिया कार्डिया। अक्लेजिया कार्डिया क्या होता है, इसमें जो लोअर इसोफेजियल स्फिंक्टर्स होते हैं वो रिलैक्स नहीं हो पाते हैं, उसकी वजह से जो फूड होता है वो स्टक कहाँ करेगा, इसोफेगस के लोअर स्फिंक्टर्स के जस्ट ऊपर, ठीक है। तो वो क्या कंडीशन हो जाएगी, वो क्या हो जाएगी, अक्लेजिया कार्डिया। Reflux Esophagitis के कारण हो सकता है। Plummer Vinson Syndrome क्या होता है, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया के कारण डेवलप होता है। इसमें जो अपर इसोफेजियल स्फिंक्टर्स होते हैं उसमें प्रॉब्लम हो जाती है। Corrosive Liquid intake, लाइक अगर हम एसिड या अल्कली कोई भी लेते हैं उसके कारण क्या होता है, कैंसरस होने के चांस बढ़ जाते हैं। अगर फूड में कोई भी कॉन्टामिनेशन है, Fungal Contamination है, जो कि मेनली चाइना में ज़्यादा देखने को मिलता है क्योंकि वहाँ लोग किसी भी टाइप का फूड लेते हैं, ठीक है, तो उन लोगों में ये ज़्यादा देखने को मिलेगा कैंसर वाली जो स्टेजेस हैं। Diet हमारी डिपेंड करती है, लाइक Deficiency होगी अगर हमारी Diet में विटामिन ए या सी की तो हमें ये देखने को मिल सकता है। Chronic smoking का अगर कोई पेशेंट है, Alcohol, Tobacco या Cold drinks अगर ज़्यादा लेते हैं उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, कार्सिनोमा हो सकता है। इसीलिए हमने बात किया कि मेनली कॉमनली किस में मिलेगा, ये मेल्स में मिलता है बैड हैबिट्स के कारण। क्लिनिकल फीचर्स की हम बात करें, मोस्ट कॉमन सिम्टम हम देख चुके हैं कि डिस्फेजिया होता है। तो यहाँ पे क्या होता है, Progressive Dysphagia होता है, जो कि इसका क्या है, कार्डिनल साइन है किसका, कैंसर का। ये क्या होता है, 18 मंथ में धीरे-धीरे डेवलप होता है। ऐसा नहीं है कि पेशेंट को कैंसर एकदम से हो गया है और उसे एकदम से खाना स्वेल करने में दिक्कत हो रही है। प्रोग्रेसिव होता है, उसमें लगता है 1 से 1.5 साल का समय लगता है। धीरे-धीरे क्या होता है, जो कैंसर होता है वो ऑक्यूल्ट कर लेता है 2/3 से भी ज़्यादा ल्यूमन को, तब ये हमें देखने को मिलता है। Odynophagia मिलेगा हमें एडवांस कंडीशन में मिलेगा, जब कैंसर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, उसने मोस्टली ल्यूमन को ऑक्लूड कर लिया, उस कंडीशन में हमें क्या मिलेगा, Odynophagia देखने को मिलेगा। hematemesis मिल सकता है, Regurgitation मिल सकता है, और अगर phrenic nerve involvement है उस कंडीशन में हिचकी आना या Hiccough की कंडीशन भी हमें मिल सकती है। लॉस ऑफ एपेटाइट होगा और वेट क्या होगा, धीरे-धीरे कम हो जाएगा क्योंकि खाना खाने में दिक्कत हो रही है। सब स्टर्नल पेन मिलेगा, मतलब स्टर्नम जो है हमारी उसके नीचे का एरिया, मतलब कौन सा एरिया हो गया हमारा, एपिगैस्ट्रिक एरिया हो गया, वहां पे क्या मिलेगा, पेशेंट को पेन मिलेगा, ठीक है। जो इस कंडीशन में अगर कार्सिनोमा हमारे बढ़ जाता है, लिम्फ नोड उसमें इन्वॉल्व हो जाती है, तो लेफ्ट सुप्राक्लेविकुलर जो लिम्फ नोड है वो हो जाएंगी फिर पाल्पेबल। नॉर्मल कंडीशन में वो पाल्पेबल नहीं होती है। ब्रोंकोनिमोनिया हो सकता है, हॉर्सनेस ऑफ वॉइस हो सकती है, अगर हमारी लैरिंजियल जो नर्व है अगर वो इन्वॉल्व होगी तो उस कंडीशन में हमें क्या होगा, वॉइस में हॉर्सनेस देखने को मिलेगा। और मेटास्टेसिस मिल सकती है किसमें, एडवांस स्टेज में।
इन्वेस्टिगेशन हम बात करें तो कार्सिनोमा के लिए हम क्या इन्वेस्टिगेट करवा सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल हमें एच बी परसेंट करवाना है पेशेंट का। अगर hematemesis वगैरह की कंडीशन है तो हमें देखना होगा कि पेशेंट का एच बी काउंट क्या आ रहा है। ई एस आर करवाएंगे, उससे हमें पता लगेगा कि बॉडी में कोई इन्फेक्शन या सेप्सिस या फिर इन्फ्लामेशन की कंडीशन तो नहीं है। सी बी सी करवाएंगे, complete blood count and L F T करवाएंगे। उसके अलावा हम कैसे कर सकते हैं, बेरियम मील एक्सरे चेस्ट का करवाएंगे, उसमें हमें एस्पायरेशन निमोनिया की अगर कंडीशन है तो वो हमें पता चल जाएगी। सिटी स्कैन जो होता है कैंसर की स्टेज में 95% एक्यूरेसी देता है। उसके अलावा जो हम टेस्ट बाकी इसोफेजियल चैप्टर्स में जो हमने पढ़ा है, गैस्ट्रोस्कोपी कराएंगे, ब्रोंकोस्कोपी कराएंगे, इसोफेगोस्कोपी कराएंगे, एंडोस्कोपी कराएंगे एंड कंफर्म करने के लिए कि कैंसर है उस कंडीशन में हम क्या कराएंगे, बायोप्सी करवाएंगे। अब हम हमेशा से बात करते आ रहे हैं गैस्ट्रोस्कोपी में क्या होता है, हम ईसोफेगस को भी एग्जामिन कर सकते हैं, स्टमक को भी कर सकते हैं और हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन के कुछ पार्ट को भी हम एग्जामिन कर सकते हैं। जबकि ईसोफेगोस्कोपी होती है उसमें हम ईसोफेगस को ही एग्जामिन कर सकते हैं। ठीक है, Treatment की हम बात करें तो जब भी हम बात करते हैं कैंसर के Treatment की तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखते हैं कि जो हमारी लिम्फ नोड्स हैं वो इन्वॉल्व हैं या नहीं है। ठीक है, अगर इन्वॉल्वमेंट नहीं है उस कंडीशन में, व्हेन एब्सेंट होता है नोडल स्प्रेड, उस कंडीशन में हम लोग सिंपली रेडियल इसोफेगेक्टोमी कर देते हैं। ठीक है, फेगेक्टोमी का मतलब क्या होता है, हम इसोफेगस का कुछ पार्ट निकाल देते हैं और उसका वापस एनास्टोमोसिस, बाकी बचे हुए पार्ट का एनास्टोमोसिस कर देते हैं। ठीक है, अगर 5 या उससे कम इन लिम्फ नोड इन्वॉल्व है तो उस कंडीशन में हम रेडियोथेरेपी भी करेंगे, कीमोथेरेपी भी करेंगे, उसके बाद में हम क्या करेंगे, रेडियल इसोफेगेक्टोमी करेंगे। अगर 5 से भी ज़्यादा लिम्फ नोड इन्वॉल्व है या नोड्स इन्वॉल्व है उस कंडीशन में पुअर प्रोग्नोसिस होगा, मतलब वो एक तरीके से ठीक करना मुश्किल हो जाएगा। अब हम बात करें कि हमने वहाँ पे इसोफेगस को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया था, one third, one third, one third, upper one third, middle one third and lower one third. अब हमें ये देखना है कि हम उसको ट्यूमर को अप्रोच कैसे करेंगे। तो अगर अपर 1/3 में है तो वो कौन सा होगा, Squamous cell Carcinoma होगा। वो हम कहाँ से, अ, उसको रीच करेंगे या कहाँ से उसको अप्रोच करेंगे, वो हम करेंगे नेक के थ्रू। ठीक है, नेक के थ्रू हम उसको क्या करेंगे, इसोफेगेक्टोमी करेंगे और देन एनास्टोमोसिस करेंगे। रेडियोथेरेपी, कीमोथेरेपी हम कंटिन्यू रखेंगे। मिडिल 1/3 जो है वहां भी हमें क्या है, Squamous cell Carcinoma मिलेगा। अब मिडिल 1/3 में अगर कार्सिनोमा है तो हम उसे डील किसके साथ करेंगे, थोरेक्स के थ्रू करेंगे। यहाँ पे भी सेम है, रेडियोथेरेपी होगी, कीमोथेरेपी होगी, पार्शियल इसोफेगेक्टोमी करेंगे प्लस एनास्टोमोसिस करेंगे। लोअर 1/3 की अगर मैं बात करूँ तो वहां पे क्या होगी, स्क्वैमस सेल भी पाई जाती है प्लस Columnar Epithelium के कारण Adenocarcinoma भी पाया जाता है। तो लोअर 1/3 में हमें दोनों मिलेगा, Squamous cell Carcinoma भी मिलेगा और Adenocarcinoma भी मिलेगा। अब इसको हमें करने के लिए, इसको अप्रोच करने के लिए हम क्या करेंगे, थोरेको एब्डोमिनल इंसिजन से इसे अप्रोच करेंगे।
इसमें हम क्या करेंगे, रेडियोथेरेपी कीमोथेरेपी तो करेंगे, उसके अलावा पार्शियल ईसोफेगो गैस्ट्रेक्टोमी करेंगे। मतलब क्या हुआ, ईसोफेगस का तो कुछ पार्ट निकालेंगे, उसके साथ साथ स्टमक का भी कुछ पार्ट हमें बाहर निकालना है एंड then उसकी एनास्टोमोसिस करेंगे। किससे, बचा हुआ इसोफेगस का पार्ट एंड बचा हुआ जो स्टमक का पार्ट है उनको आपस में एनास्टोमोसिस कर देंगे। Thanks for watching. अगर आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया हो तो please like and subscribe to my YouTube channel.